हमारे देश भारत को एक प्रदूषण मुक्त देश बनाने के लिए सरकार ने फैसला लिया है कि वो वर्ष 2030 तक भारत में कुल 450 गीगावाट की Renewable Energy क्षमता को इंस्टॉल करेंगे, जिसके लिए सरकार ने कई बड़े प्रोजेक्ट की घोषणा की और इसमें कई भारतीय प्राइवेट कंपनियों ने भी पार्टिसिपेट किया है। लेकिन जो भी इलेक्ट्रिसिटी है वो सही पैमाने पर हर एक राज्य तक पहुंच सके, इसके लिए सरकार ने Green Energy Corridor की घोषणा की थी, जहां पर हाल ही में सरकार ने इसके Phase-II को अप्रूव कर दिया है। उससे पहले बात करते हैं हम फेज 1 के बारे में। तो पहले चरण में आंध्र प्रदेश, Gujarat, Himachal Pradesh, Karnataka, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, Rajasthan, Tamil Nadu, इन सभी राज्यों में Renewable Energy की क्षमता लगभग 24 गीगावाट करनी थी, जिसके ऊपर ऑलरेडी कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है और वर्ष 2022 पूरा होने से पहले ये परियोजना कंप्लीट कर ली जाएगी, जहां इस परियोजना में 9700 सर्किट किलोमीटर और 22,600 एमवीए सबस्टेशंस को जोड़ा जाएगा, जिनका अनुमान लगभग 10,141 करोड़ रुपए है, जहां पर जो सेंट्रल बजट है वो लगभग 4056 करोड़ का रहेगा। और हाल ही में सरकार ने इसके दूसरे कॉरिडोर को भी लॉन्च कर दिया है, जहां पर सरकार ने लगभग 12,000 करोड़ रुपए से Green Energy Corridor की घोषणा की है, जहां पर Gujarat, Himachal Pradesh, Karnataka, Kerala, Rajasthan, Tamil Nadu, Uttar Pradesh जैसे 7 राज्यों में 20 मेगावाट Renewable Energy क्षमता की निकासी के लिए सरकार ने ये मंजूरी दी है, जहां पर ट्रांसमिशन लाइन में 10,750 सर्किट किलोमीटर और सब स्टेशनों में 27,500 मेगावाट एमवीए परिवर्तन क्षमता को जोड़ा जाएगा। इस परियोजना में सरकार के द्वारा 3,970 करोड़ रुपए, जो इस परियोजना का 33% हिस्सा है, जो कि केंद्र की तरफ से आना है। बात करें इस सेकेंड फेज को कंप्लीट करने की, तो ये वर्ष 2021 और 22 से लेकर के वर्ष 2025 और 26 तक, यानी 5 साल की अवधि में कंप्लीट की जाएगी। ये intra-state transmission cost of assessment ये काफ़ी हद तक भारत में जो इलेक्ट्रिसिटी रेट है उसको डाउन करेगी। और स्पेशली Green Energy Corridor के बारे में बात करें तो यहाँ पर सरकार का फोकस है कि हर एक चरण में लगभग हर एक राज्य को इलेक्ट्रिसिटी से जुड़े हुए इस प्रोजेक्ट का लाभ मिल पाए, इसलिए सरकार ने कई चरण इसके लिए तय किए हैं। सो बताए गए राज्यों के नाम में से आप किस राज्य से हैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, और यदि आपके राज्य में ये प्रोजेक्ट नहीं है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बाकी भारत के Green Energy Corridor के डिसीजन के बारे में आप लोगों का क्या कहना है कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।